स्वागत है आपका hindi space चैनल की स्पेस अपडेट सीरीज के एक नए एपिसोड में। तो चलिए जान लेते हैं कि आज के टॉप space updates कौन कौन से हैं। आज की पहली अपडेट चाइना के लॉन्ग मार्च रॉकेट को लेकर है। इक्कीस दिसंबर को चाइना के द्वारा अपने long march eight Y one rocket को सक्सेसफुली लॉन्च किया गया था। ये जो रॉकेट है वो साउथ चाइना के हाइनान प्रोविंस के वेनचैंग स्पेसक्राफ्ट लॉन्च साइट से बारह सैंतीस पी एम वहां के लोकल टाइम के अकॉर्डिंग लॉन्च हुआ था। अगर वहां की स्टेट मीडिया की माने तो इस रॉकेट की मदद से पांच सैटेलाइट्स को उनके प्री डिटरमाइंड ऑर्बिट में प्लेस करा गया है। यह जो रॉकेट है इसमें एनवायरमेंट फ्रेंडली हाइड्रोजन और लिक्विड ऑक्सीजन गैसेस का यूज लॉन्च के लिए करा जाता है। चाइना के द्वारा अपने इस लॉन्ग मार्च एट रॉकेट के बूस्टर को स्पेस एक्स के फॉल्कन नाइन रॉकेट की तरह रीयूज करने के लिए डिजाइन करा गया है, क्योंकि चाइना का इस रॉकेट को डेवलप करने का जो मेन मोटिव है वह सैटेलाइट लॉन्च इंडस्ट्री में अपनी प्रेजेंस को और ज्यादा मजबूत करने का है। वैसे चाइना का ये जो रॉकेट है वह चाइना के दो पॉइंट पाँच टन तक की सैटेलाइट्स को जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट और सात पॉइंट पाँच टन की सैटेलाइट्स को सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में डिप्लॉय करने की कैपेबिलिटी रखता है। और चाइना का इस रॉकेट के फर्स्ट स्टेज का बूस्टर कब तक पूरी तरह से रीयूजेबल बन सकता है इसके बारे में तो अभी कोई पता नहीं है। वैसे चाइना की ग्लोबल मीडिया की माने तो इसका जो अगला वेरिएंट होगा वह फॉल्कन नाइन रॉकेट की तरह ही अर्थ पर लैंडिंग करेगा, लेकिन इसकी जो फर्स्ट स्टेज होगी वह फॉल्कन नाइन रॉकेट की फर्स्ट स्टेज के बूस्टर से काफी ज्यादा अलग सी दिखाई पड़ेगी, जिसमें साइड में भी दो बूस्टर्स का यूज किया जाएगा। और चाइना की स्पेस एजेंसी की माने तो उनके द्वारा दो और super heavy lift launch vehicle की डेवलपमेंट करी जा रही है, जो कि फ्यूचर में चाइना के एस्ट्रोनॉट्स को मून या फिर उससे आगे मार्स पर भेजने के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। आज की दूसरी अपडेट चाइना के द्वारा लॉन्च करी गई एक नई स्पेस स्टडी सैटेलाइट को लेकर है। जैसे कि आपको ये पता है कि साल दो हज़ार बीस कितना बेकार साल रहा है और corona virus की वजह से लगभग पूरी दुनिया ने एक लंबे लॉकडाउन का सामना करा है, जिसकी वजह से भारत समेत दुनिया की कई सारी स्पेस एजेंसीज को या तो अपने मिशंस को अबॉर्ट करना पड़ा या फिर उनको आगे लॉन्च के लिए पोस्टपोन करना पड़ा। लेकिन इस corona virus pandemic में भी जो सबसे अजीब बात है वो यह है कि जिस देश से इस वायरस का जन्म हुआ था, मतलब कि जिस देश के लोगों के चमगादड़ खाने की वजह से ये corona virus पैदा हुआ या फिर इसको बनाया गया, उस देश में प्रेजेंट टाइम में किसी भी प्रकार की कोई भी पाबंदी नहीं लगी है। और जिस प्रकार से एक अजीब सी आंखों वाले इंसान की सोची समझी साजिश के कारण यह वायरस पूरी दुनिया में फैला है, उसके बाद जो सबसे ज्यादा फायदा हुआ है वह भी केवल इस देश को ही हुआ है जिसने यह वायरस पूरी दुनिया में फैलाया। क्योंकि प्रेजेंट टाइम में जिस प्रकार सभी देश लॉकडाउन लगाकर बैठे थे, तब चाइना के द्वारा अपने अलग अलग रॉकेट्स को डेवलप करने का जो प्रोग्राम था उसको काफी ज्यादा तेजी से आगे बढ़ाया गया और कई सारी स्पाई सैटेलाइट्स के साथ चाइना के द्वारा नई नई स्पेस की स्टडी करने वाली सैटेलाइट्स को भी इस पेंडेमिक में लॉन्च किया।
जिसके चलते मात्र कुछ ही दिन पहले चाइना के लॉन्ग मार्च ग्यारह रॉकेट की मदद से स्पेस में मौजूद ग्रेविटेशनल वेव्स की स्टडी करने के लिए एक न्यू सैटेलाइट को लॉन्च करा गया है। और इन एक सौ पचास किलोग्राम की ट्विन सैटेलाइट्स को लॉन्च करने का जो मेन मोटिव चाइना के द्वारा बताया जा रहा है वह high energy electromagnetic gravitational waves की स्टडी करने के लिए किया गया है। और इन दोनों ही सैटेलाइट्स को अर्थ के छह सौ किलोमीटर के अपोजिट ऑर्बिट में प्लेस कर दिया गया है। और ये जो सैटेलाइट्स हैं वह चाइना को इस एक्सट्रीम यूनिवर्स, सोलर एक्टिविटीज और अर्थ और सन के बीच की रिलेशनशिप को एक्सप्लोर करने में काफी ज्यादा मदद करेंगी। और अपने अपने ऑर्बिट से ये चाइनीज सैटेलाइट्स इनके सेंसर्स और कैमरा से विजुअल स्काई में होने वाले स्पेस इवेंट से निकलने वाली ग्रेविटेशनल वेव्स की स्टडी करने में मदद करेंगी और इनके रेट को पकड़ने में काफी ज्यादा यूजफुल साबित होंगी। वैसे जिन स्पेस इवेंट से ग्रेविटेशनल वेव्स निकलने वाला जिक्र करा गया है तो आपको बता दें वह न्यूट्रॉन स्टार्स और ब्लैक होल्स के होने वाले कोलिजन से निकलने वाली ग्रेविटेशनल वेव्स की बात करी गई है। बाकी आप चाइना को इस corona virus pandemic का कितना बड़ा गुनहगार मानते हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आज की तीसरी अपडेट Neptune planet के डार्क स्पॉट को लेकर है। जैसा कि आपको ये पता है कि जुपिटर के रेड स्पॉट की तरह ही Neptune planet में भी एक डार्क स्पॉट मौजूद है, जो कि रियल लाइफ में नेपच्यून में मौजूद क्लाउड्स के अंदर आया हुआ एक स्टॉर्म है। और nasa के हबल टेलीस्कोप के द्वारा नेपच्यून के इस स्टॉर्म या फिर डार्क स्पॉट की स्टडी पिछले तीस सालों से करी जा रही है। और इस रिसर्च में यह भी पता चला है कि यह जो डार्क स्पॉट था ये पहले नेपच्यून के इक्वेटर से साउथवर्ड डायरेक्शन की ओर बढ़ रहा था। शायद यह जो स्टॉर्म था वह अपने खत्म होने की स्टेज में था, इसलिए हबल टेलीस्कोप के द्वारा इस पर रेगुलर बेसिस पर नजर रखी जा रही थी। लेकिन अचानक से इस डार्क स्टॉर्म ने नेपच्यून के साउथ रीजन में बढ़ते हुए एक यू टर्न लिया और यह स्टॉर्म सीधे साउथ रीजन से नॉर्थ रीजन की ओर शिफ्ट हो गया। और इसके कुछ ही टाइम बाद नेपच्यून के ब्लू सरफेस में एक और ब्लैक डॉट देखने को मिला, जिसके बारे में वैज्ञानिकों के द्वारा यह कहा जा रहा है कि शायद ये दूसरा डॉट इसी स्टॉर्म का एक पार्ट था जो कि इसके अपनी डायरेक्शन बदलने पर टूट गया हो। वैसे आपको ये बता दें कि यह जो स्टॉर्म है वह नाइनटीन नाइंटी थ्री के बाद नेपच्यून के एटमॉस्फेयर में आइडेंटिफाई करा गया ऐसा चौथा स्पॉट है जिसका साइज सात हज़ार चार सौ तीन किलोमीटर का है। वैज्ञानिकों का ये कहना है कि एक बिग स्टॉर्म से छोटे स्टॉर्म को बनते हुए देखना सच में एक सरप्राइजिंग इवेंट है। और सेकेंड स्टॉर्म को वैज्ञानिकों के द्वारा डार्क स्पॉट जूनियर का नाम दिया गया है। और यह जो डार्क स्पॉट जूनियर है वह लगभग छह हज़ार दो सौ छिहत्तर किलोमीटर में फैला हुआ है। बाकी क्या आप नेपच्यून के इस डार्क स्पॉट के बारे में जानते थे या नहीं, कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर बताएं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ hindi space चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही और वीडियोस को देखने के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।